आज मैंने सारे बैगन की सब्ज़ी बनाई है, वो भी बिना कोई टमाटर, ना कोई लहसुन, ना ही कोई प्याज। तो यहाँ पर मैंने बैगन लिए है, वांगा लिया है, इसे ऐसे कट लगा दिया है, आड़ा और खड़ा कट लगा दिया है, सड़ा गला भी देख लिया है। अब यहाँ पर ये मसाला लिया है, मिर्ची और नमक, इसमें लगा देंगे। ये जो कट में है ना, भर देंगे ये मसाला। तो यहाँ पर सारे बैगन में, वांगा में भर दिया है। अब यहाँ पर एक चम्मच तेल डालकर मैंने यहाँ पर तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसे फ्राई करेंगे। ये जब तक फ्राई हो रहे हैं तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मसाला कौन सा यूज करना है, तो यहाँ पर मैंने दही लिया है, दही को अच्छे से फेंट दिया है। दही को फेंटने के बाद में मसाले लिए हैं मैंने, हल्दी, नमक, मिर्ची, गरम मसाला, धनिया पाउडर यहाँ पर ले लिया है। आप इससे भी ज़्यादा खड़े मसाले या फिर पिसे हुए मसाले डाल सकते हैं। तो यहाँ पर डाल दिए हैं मैंने। तो ये सब्जी ना बिना लहसुन, बिना टमाटर और बिना प्याज के बनी है, इतनी बेस्ट बनी है कि ये चीज़, तीनों चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी है इसमें। तो यहाँ पर सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स कर ली है। अब यहाँ पर मैंने बैगन होने के बाद में निकाल ली है, उसमें डाल देंगे तेल। तेल मैंने सब्जी के हिसाब से डाला है। अब इसमें डाल देंगे सूखे मसाले, जीरा, अजवाइन, मेथी दाना और मैंने मूंग की दाल बिगर छिलके की, वो कच्ची ली है, भिगाई नहीं है, ये सभी चीज़ें यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर सभी चीज़ें डालने के बाद में इसे थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के बाद में इसमें अदरक का पेस्ट डालेंगे। लहसुन मैंने यूज़ नहीं किया है इसमें, पहले ही बताया था। तो अदरक का एक चम्मच पेस्ट डालेंगे। यहाँ पर सभी मसाले होने के बाद में जो दही वाला मसालों वाला पेस्ट है ना, वो भी डाल देंगे। और यहाँ पर बाउल को धोकर भी पानी डाल देंगे और यहाँ पर अच्छे से पका लेंगे। मसाला और दही को अच्छे से पका लेंगे। चम्मच चला के पकाना है, नहीं तो दही फटने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पर मसाले और दही बहुत अच्छे से पक चुके हैं। तो यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से पकने के बाद में इसमें डाल देंगे ये बैगन जो हमने फ्राई किए थे ना, वो डाल देंगे। और यहाँ पर बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स मिक्स करने के बाद में इसमें डाल देंगे एक चम्मच मलाई, फ्रेश मलाई है। आप इसके जगह पे बादाम काजू का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर कर देंगे मिक्स और ढककर हम चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। इसका मॉइस्चर ख़त्म होते तक हम पकाएंगे। तो यहाँ पर सारा मॉइस्चर सूख चुका है और बैगन भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसमें डाल दी है मैंने ग्रेवी के लिए पानी। बैगन पकते तक हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बैगन पक चुके हैं, वांगा पक चुका है। हमारे सारे बैगन बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर के यहाँ पर रेडी है, बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी डाल दी है। इसे आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो यहाँ पर देखिए हमारी ग्रेवी यहाँ पर, बैंगन की ग्रेवी यहाँ पर रेडी हो चुकी है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।